नमस्कार दोस्तों, आजकल आपने खबर में सुना होगा कि H3N2 वायरस जो है वो कहर बरपा रहा है और ये लोगों को काफ़ी ज़्यादा संक्रमित कर रहा है। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपसे कुछ बातें शेयर करेंगे कि आखिर ये वायरस है क्या और किस तरह ये अपना असर कर रहा है और इसका क्या बचाव का उपाय हो सकता है। तो दोस्तों H one H three N two virus एक प्रकार का वायरस है, ये एक तरह का इन्फ्लुएंजा ए वायरस है जो कि एक संक्रमण है और ये सांस की नली से आ, में होता है, जैसे कि इसमें नाक, गले या ऊपरी श्वसन का जो भाग होता है और ये थोड़ा-थोड़ा फेफड़ों को भी आपके प्रभावित कर सकता है। क्योंकि इसके मामले तेज़ी से बढ़े हैं तो ये थोड़ा चिंताजनक भी होता है, क्योंकि जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है उनके लिए ये थोड़ा सा खतरनाक हो सकता है। ये सर्दी के मौसम में फैलता है, लेकिन इसकी महामारी बढ़ने के कारण जो है कि इसमें से बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन संख्या में वृद्धि चिंताजनक है। और इससे H sorry H three N two virus या स्वाइन फ्लू वायरस एक गैर मानव इन्फ्लुएंजा वायरस है जो आमतौर पर सूरों से फैलता है, लेकिन यह अब मनुष्यों को भी संक्रमित करने लगा है। इसका पहली बार जो पुष्टि थी वो 2011 में हुई थी, जबकि 2009 में इन्फ्लुएंजा वायरस आया था। ये वायरस किसी दूसरे संक्रमित व्यक्ति से खांसने, छींकने या जब हम वो बात कर रहे होते हैं तो उनके मुंह से जो कुछ पानी की भी बूंदें निकलती हैं, उनकी वजह से एक इंसान से हो सकता है कि अगर आपके साथ में कोई इन्फ्लुएंजा का पेशेंट खड़ा हो और आपको उसके बारे में जानकारी नहीं हो, अगर आपको खा-, खांसता छींकता है तो ये संक्रमण आपको हो सकता है। तो, तो इससे आप, अ, के जो चांस है संक्रमण के वो ज़्यादा हो सकते हैं। इससे बचने के लिए आपको एक तो सबसे पहले भीड़ भाड़ वाली जगहों से दूरी बना के रखनी है। दूसरा, दूसरा अपने हाथों को जैसे आप कोरोना के समय अच्छे से धोते थे वैसे धोना है, सैनिटाइज़र का उपयोग करना है। साथ में हम ये भी बताना चाहेंगे कि ये वायरस कितना खतरनाक है। देखिए, ये भी एक वायरस है जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होगी या मान लीजिए जो बूढ़े होंगे उनको ये थोड़ी हल्की बहुत परेशानी दे सकता है। हाँ, जिनको छाती में दिक्कत रहती है उन पेशेंटों को ये थोड़ी ज़्यादा दिक्कत देगा, क्योंकि इस श्वास नली का वायरस है तो थोड़ा खाने वगैरह में ये द-, खाते वक्त इसमें दर्द वगैरह हो सकती है। और दूसरा रहता है कि अगर आपको जब ये वायरस हो जाए तो एंटीबायोटिक्स को डॉक्टर की सलाह के बिना ना लें, अपने नज़दीकी डॉक्टर को इस बारे में कंसल्ट करें। हो सकता है तो आप स्टीम लें।
स्टीम से आपका क्या रहेगा कि जब आप स्टीम लेंगे तो वायरस के बचने और वायरस को ख़त्म करने में भाप एक अहम भूमिका निभाती है। तो आप भाप लें, हेल्दी खाना खाएँ, प्रोटीन वाला खाना खाएँ, अपने शरीर को हेल्दी रखें, बढ़िया गुनगुना पानी पिएँ और भीड़ भाड़ वाले इलाकों को अवॉइड करें। इसी तरह से आप इस वायरस को फैल सकते हैं। अगर आप इससे संक्रमित हो सक, हो गए हैं तो अपने घर में बच्चों या बूढ़ों से थोड़ा सा खुद को आइसोलेट अपने आप कर लें, जिससे ये वायरस स्प्रेड थोड़ा कम होगा और अपने ही घर वालों का बचाव होगा। इसे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर।